Hi traders, आप सभी का स्वागत है The momentum trader में। ट्रेडर्स, मैंने कुछ ही दिनों पहले आपके साथ एक वीडियो शेयर किया हुआ था जो था tradingview indicators के ऊपर, और ऐसे टॉप फोर tradingview indicators के बारे में है, मैंने वहाँ पे डिस्कस किया हुआ था आपके साथ। और मैंने आपको ये भी बताया था कि मैं आने वाले टाइम में इसका पार्ट टू भी बना दूंगा और उसमें और कुछ इंडिकेटर्स के बारे में ज़रूर हम बात करेंगे। तो आज के जो डेट है, मतलब आज का जो वीडियो है, इसमें हम इसी बारे में चर्चा करेंगे कि कुछ और tradingview indicator जो आपके लिए खास हेल्पफुल हो सकते हैं, और ख़ास करके अगर आप price action trader है या फिर प्राइस, price action के फॉलोअर्स है तो ये आपके लिए आपके जो काम है इसको थोड़ा सा ईजी कर देता है। तो इसीलिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, बीच में कहीं पे स्किप मत कीजिएगा क्योंकि हो सकता है कोई इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपसे छूट जाए। और उससे पहले ज़रूर जाके ये पार्ट वन वीडियो चेक कर लीजिएगा क्योंकि यहाँ पे मैंने कुछ और इंडिकेटर्स के बारे में भी बताया हुआ है। और ये एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये सभी इंडिकेटर्स फ्री है, tradingview के प्लेटफॉर्म में फ्रीली अवेलेबल है, कोई भी चार्जेस है इस तरीके की कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप फ्रीली इनको यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, तो पहले ये पार्ट वन देख लीजिएगा, उसके बाद आके इस वीडियो को देखिएगा। उसके साथ आप चाहे तो और कुछ स्ट्रेटजीज और कुछ चीज़ें मैंने अपने चैनल में दिए हुए हैं तो आप उनको भी जैसे चेक कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे व्यू ऐप और गैप के ऊपर एक स्ट्रेटेजी दिया हुआ है और उसी तरीके से डिफरेंट डिफरेंट प्लेलिस्ट भी यहाँ पे कवर हुआ है, तो अगर आप चाहे तो इन प्लेलिस्ट को भी चेक कर सकते हैं अपने ज़रूरत के हिसाब से। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, मैंने यहाँ पे जो चार्ट लिया है, सिंपली कोई आप कोई भी रैंडम स्टॉक, रैंडम इंस्ट्रूमेंट में भी इसको अप्लाई कर सकते हैं tradingview के प्लेटफॉर्म में। मैंने यहाँ पे अपोलो हॉस्पिटल लिया हुआ है सिंपली, और यहाँ पे अभी आ, मतलब आप जो भी टाइम फ्रेम फॉलो करते हैं सभी टाइम फ्रेम में ये इंडिकेटर आपके लिए हेल्पफुल रहेंगे। तो हम जो पहला इंडिकेटर देखेंगे वो है फ्लैग इंडिकेटर। तो फ्लैग यहाँ पे दो तरह का फ्लैग होता है, एक है बुलिश फ्लैग, एक है बेयरिश फ्लैग। तो हम यहाँ पे सिंपली इंडिकेटर सेक्शन में जाके फ्लैग जैसे ही टाइप करेंगे, देखिए दो फ्लैग का ऑप्शन आ चुका है, एक है बेयरिश फ्लैग, एक है बुलिश फ्लैग। तो हम दोनों को अप्लाई कर देंगे और चार्ट में चलेंगे। तो देखिए आपको कोई सेटिंग्स कुछ चेंज कुछ नहीं करना है, सिंपली आपको इसको अप्लाई करना है और ढूंढना है कि आपके जो चार्ट है इसमें कोई फ्लैग बन रहा है या नहीं। तो ठीक है, देखिए यहाँ पे फाइव मिनट के टाइम फ्रेम में तो कोई चार्ट में कोई फ्लैग वगैरह नहीं दिख रहा है, क्योंकि दिखता तो यहाँ पे ऑलरेडी बन जाता। तो टाइम फ्रेम को थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं, फिफ्टीन मिनट में देखते हैं कोई फ्लैग बना है क्या नहीं। यहाँ पे भी कोई फ्लैग कुछ खास दिख नहीं रहा है, तो इसको और थोड़ा सा ऊपर के टाइम फ्रेम में, वन आवरली टाइम फ्रेम में देखते हैं कोई फ्लैग है या नहीं। तो यहाँ पे भी देखिए कोई फ्लैग दिख नहीं रहा है ना, यहाँ पे एक फ्लैग दिख रहा है, देखिए यहाँ पे एक बुलिश फ्लैग बनता हुआ दिख रहा है। तो देखिए जब भी आपके चार्ट में इस तरीके के कोई स्ट्रक्चर बनेंगे तो वो ऑटोमेटिकली प्लॉट हो जाएंगे, आपको वो ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। देखिए यहाँ पे शायद अगर आप price action को फॉलो करते हैं, हो सकता है किसी कारण से, क्योंकि ये थोड़ा सा बैकडेटेड चार्ट है, फरवरी का चार्ट है, तो हो सकता है आपसे मिस हो जाए ये फ्लैग, लेकिन ये मशीन आपको ये इंडिकेटर आपको ऑटोमेटिकली ये प्लॉट करके दे रहा है tradingview के प्लेटफॉर्म में। तो ये tradingview indicator आपके लिए खास हेल्पफुल हो सकता है अगर आप फ्लैग पैटर्न्स को फॉलो करते हैं। मतलब और भी पैटर्न्स है तो ये पैटर्न को भी अगर आप फॉलो करते हैं तो ये आपके लिए हेल्पफुल होगा। और यहाँ पे आप इमीडिएटली अपना बाइंग ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं क्लोजिंग के ऊपर, और यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए और उसके बाद आपका ऊपर की तरफ जो भी मूवमेंट हो आप उसको कैप्चर कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए आवरली चार्ट में तो स्टॉप लॉस थोड़ा सा बड़ा हो जा रहा है और उस हिसाब से आपको यहाँ पे इस स्टॉक में एटलीस्ट इस ट्रेड में खास कुछ प्रॉफिट नहीं मिला होगा, मतलब एटलीस्ट शायद आ, किसी तरीके से वन इज टू वन का ही प्रॉफिट मिला होगा, ठीक है। तो हर वक्त आपके लिए वो वन इज टू वन से ज़्यादा देंगे ऐसा नहीं है, लेकिन ये पैटर्न यहाँ पे विजिबल हो रहा है और ये इंडिकेटर इसको ऑटोमेटिकली ड्रॉ करके दे रहा है। तो अगर आपको ड्रॉ करने में प्रॉब्लम होता है तो आपके लिए ये इंडिकेटर बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकते हैं tradingview के ये प्लेटफॉर्म के अंदर, ठीक है। तो ये था बेयरिश फ्लैग पैटर्न। वैसे ही बुली सॉरी बुलिश फ्लैग पैटर्न हम बेयरिश भी एक बार देखते हैं तो डेली टाइम फ्रेम में देखते हैं कोई, हाँ यहाँ पे देखिए एक बेयरिश फ्लैग आपको दिख जाएगा, अच्छा खासा बेयरिश फ्लैग यहाँ पे बना हुआ है और ये रिसेंटली ही बना है। देखिए यहाँ पे ये फ्लैग का पैटर्न ये ऑटोमेटिक ड्रॉ करके दिया है, तो आपको जैसे यहाँ पे ब्रेकडाउन मिलता है आप यहाँ पे सेल करने के लिए सोच सकते हैं, जो या तो इस पॉइंट पे होता है या फिर यहाँ पे कहीं पे होता। और आपका जो स्टॉप लॉस है लेटेस्ट जो स्विंग हाई है, तो अगर आप इस पॉइंट पे सेल करते तो आपका स्टॉप लॉस इस लेवल पे हो जाता, और अगर आप यहाँ पे सेल करते तो आपका स्टॉप लॉस इस लेवल पे हो जाता और यहाँ पे आपको वन इज टू वन से ज़्यादा का ही प्रॉफिट रेशियो मिला होगा। तो ये थे फ्लैग पैटर्न जो आपके लिए ऑटोमेटिक ड्रॉ होके आ जाएंगे tradingview के प्लेटफॉर्म में। आपको बस फ्लैग सर्च करना है और बेयरिश और बुलिश फ्लैग को अप्लाई कर देना है अपने चार्ट के ऊपर और आप इजीली इसको यूज़ कर पाएंगे, ठीक है। और ये एकदम फ्री में है। तो ये थे हमारे दो इंडिकेटर्स और, और दो देखते हैं हम, तो इनको पहले डिलीट कर देते हैं, फिर हम चलेंगे और <clears throat> यहाँ पे हम टाइप करेंगे वेज पैटर्न। तो देखिए यहाँ पे भी दो वेज पैटर्न है, राइजिंग वेज और फॉलिंग वेज, ठीक है। तो इनको हम अप्लाई कर देते हैं। तो राइजिंग अप्लाई हो चुका है, फॉलिंग को हम अप्लाई कर रहे हैं, हाँ फॉलिंग भी अप्लाई हो चुका है। और देखिए यहाँ पे पहले ही आपको ये वेज पैटर्न में एक स्ट्रक्चर दिख रहा है कि फॉलिंग वेज यहाँ पे बना हुआ था और यहाँ पे एक ब्रेकआउट ऊपर की तरफ आया था, हालांकि चला नहीं। उसके बाद नीचे की तरफ भी एक ब्रेकआउट आया, लेकिन ये बहुत दूर हो चुका है, तो इस पैटर्न के हिसाब से ये ब्रेकआउट आप जज नहीं कर सकते, ठीक है। तो यहाँ पे फॉलिंग वेज दिख रहा है। सिमिलरली यहाँ पे देखिए एक राइजिंग वेज, इसके अंदर एक फॉलिंग वेज दिख रहा है। तो आप यहाँ पे इजीली अपना डिसीजन बना सकते हैं, मतलब अगर आप पैटर्न के बेसिस में डिसीजन बनाते हैं और उस हिसाब से आप ट्रेडिंग करते हैं तो आप यहाँ पे इजीली अपना पैटर्न के बेसिस पे डिसीजन बना सकते हैं कि मैं यहाँ पे बाय करूँगा या फिर यहाँ पे बाय करूँगा या फिर यहाँ पे सेल करूँगा। इस तरीके से आप अपना डिसीजन बना पाएंगे इन वेज पैटर्न्स को यूज़ करके, ठीक है। तो ये थे आपके लिए दो और पैटर्न, एक है राइजिंग वेज, एक है फॉलिंग वेज। पहले हमने बुलिश फ्लैग और बियरिश फ्लैग पैटर्न को दिखाया है tradingview indicator के थ्रू। अब यहाँ पे एक चीज़ है कि हर एक इंडिकेटर जो है आपको अलग-अलग से अप्लाई करके देखना पड़ेगा। एक कॉम्पैक्ट इंडिकेटर नहीं है जिसमें सभी पैटर्न्स इंक्लूडेड है। और मैं कोशिश करूंगा आने वाले टाइम में अगर हो सकता है तो मैं सभी पैटर्न्स को कॉम्पैक्ट करने की, अगर मुझसे हो पाता है तो मैं ज़रूर इसको कॉम्पैक्ट करके आप लोगों को दे दूंगा, नहीं तो पॉसिबल नहीं है। और उसके बाद आपके लिए है जो नेक्स्ट पैटर्न है वो है पिनन पिनन पैटर्न। तो एक है बियरिश और एक है बुलिश, तो हम दोनों को ये अप्लाई कर देंगे। तो देखिए बियरिश पिनंट यहाँ पे मिल रहा है आपको, सॉरी यहाँ पे बुलिश मिल रहा है, डेली चार्ट में भी दिख रहा है ये। तो अगर आप देखते हैं यहाँ पे तो देखिए यहाँ पे अच्छा खासा ऊपर की तरफ ब्रेकआउट हुआ और ये ब्रेकआउट आपको भारी, मतलब एक भारी प्रॉफिट का पोटेंशियल दिखा के गया था। यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ था, तो अगर आप इस लेवल पे भी स्टॉप लॉस पकड़ते तो आपको बहुत छोटा सा स्टॉप लॉस देना पड़ता और उस हिसाब से आपको काफ़ी प्रॉफिट हुआ होगा। और ये हालांकि डेली टाइम फ्रेम में है तो आपको बहुत दिनों तक होल्ड करके रखना होगा, लेकिन ये अच्छा प्रॉफिट आपको दिया होगा। ऑलमोस्ट थ्री थाउजेंड के लेवल से ये फाइव थाउजेंड सिक्स थाउजेंड के लेवल तक चला गया था। ये अच्छा मूवमेंट यहाँ पे मिला होगा ऑलमोस्ट फाइव थाउजेंड सिक्स थाउजेंड के आसपास। और फिर उसके बाद देखिए फॉलिंग बियरिश पिनंट में भी स्ट्रक्चर बना, इसी स्टॉक में ही बना है और ये हाल ही फिलहाल में बना है और ये भी डेली चार्ट में है। तो यहाँ पे भी आपको ब्रेकडाउन मिला है और यहाँ पे अगर आप इस लेवल के ऊपर अपना स्टॉप लॉस एस्टेब्लिश करते तो फिर भी आपको यहाँ पे वन इज टू वन से ज़्यादा का प्रॉफिट मिल चुका है। तो एक स्टॉक में ही देखिए यहाँ पे हर एक लेवल पे बन रहा है। ऐसा नहीं कि सिर्फ डेली टाइम फ्रेम में ही बनेगा, अगर बनता है तो किसी भी टाइम फ्रेम में आप अप्लाई करके देख सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे आवरली टाइम फ्रेम में बना है, अगर आप 15 मिनट में मिलता है तो आप उस पर भी देख सकते हैं। अगर मिलता है तो मतलब हर हर जगह मिलेगा ऐसा नहीं है, अगर मिलता है तो आप उसको ज़रूर वहाँ पे देख सकते हैं। आपको बस time frame to time frame change करना है और कुछ नहीं करना है, और स्टॉक्स के नेम को चेंज करना है। आप अपने हिसाब से अपना कोई भी स्टॉक है तो उसको भी देख सकते हैं, आपको कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं होगा। तो ये छः जो स्टॉक, ये जो छः पैटर्न्स है ये price action के पैटर्न्स है और आप अगर price action को फॉलो करते हैं तो tradingview प्लेटफॉर्म में दिया गया ये जो छः इंडिकेटर है आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है। और पहले भी मैंने आपके साथ चार ऐसे इंडिकेटर्स बताए थे जो price action रिलेटेड है, जो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकता है। आप इन चीज़ों को अच्छे तरह से समझिए, देखिए, उसके बाद अगर पसंद आता है तो ज़रूर इसको अप्लाई कीजिए। इसके साथ मैं एक और चीज़ आपको देना चाहूँगा जो आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो फिबोनाची रिट्रेसमेंट और फिबोनाची एक्सटेंशन को यूज़ करते हैं, तो आप चाहे तो उनको भी ऑटोमेटिकली ड्रॉ कर सकते हैं। आपको बस टाइप करना है फिबोनाची, जैसे ही आप फिब लिखेंगे, देखिए फिब मैंने लिखा तो auto fib extension, auto fib retracement आ चुका है, तो हम इसको अप्लाई कर देंगे और जैसे ही आप इसको अप्लाई करेंगे, एक को मैं अभी के लिए ऑफ करता हूँ, जैसे एक्सटेंशन है तो एक्सटेंशन को अभी ऑफ रखता हूँ, पहले रिट्रेसमेंट देख लेते हैं उसके बाद एक्सटेंशन देखेंगे। तो देखिए ये रिट्रेसमेंट का स्ट्रक्चर है और यहाँ पे देखिए एक अच्छा खासा रिट्रेसमेंट का पैटर्न आपको दिखता हुआ मिल रहा है, ठीक है। तो ये आपको आराम से बता देगा कि कहाँ से क्या रिट्रेसमेंट हो रहा है, कौन से कौन से लेवल पे क्या क्या लेवल्स आपके लिए बन रहे हैं, ये आपको ऑटोमेटिकली प्लॉट होके आ जाएगा। तो अगर आप फिबोनाची रिट्रेसमेंट भी ड्रॉ नहीं कर पाते हैं, किसी कारण से आपको प्रॉब्लम होता है, तो आप इनको भी ऑटोमेटिक कर सकते हैं और आपको आप ऑटोमेटिक इसको यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसी के साथ रिट्रेसमेंट के साथ साथ आप चाहे तो एक्सटेंशन को भी अप्लाई कर सकते हैं। जैसे देखिए यहाँ पे एक एक्सटेंशन अप्लाई हुआ है, फिबोनाची एक्सटेंशन, और यहाँ पे ये लेवल्स ऑटोमेटिकली प्लॉट होके आए हुए हैं। और अगर आप चाहे तो इन लेवल्स को रिवर्स भी कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे जैसे ही आप ये जो सेटिंग्स वाला ऑप्शन है इस पे जाएंगे तो यहाँ पे देखिए रिवर्स का ऑप्शन आता है, तो इसको रिवर्स कर देंगे तो ये उल्टा साइड में आ जाएगा। देखिए आप ध्यान से देखिएगा, मैं रिवर्स को अनटिक करूँगा तो ये जो भी लाइंस है ये सब ऊपर की तरफ थे। अब इसको जैसे मैं रिवर्स में क्लिक कर दूंगा तो देखिए नीचे की तरफ हमें एक्सटेंशन का लाइन मिल रहा है, ठीक है। तो अगर आपका जैसे इस केस में, इस सिनेरियो में क्या हुआ था, यहाँ पे एक्सटेंशन ड्रॉ होके तो आ चुके थे लेकिन ये ऊपर की तरफ थे और मेरा स्टॉक जो है नीचे की तरफ गिर रहा था, तो मुझे नीचे की तरफ के एक्सटेंशन चाहिए होंगे। तो मैं क्या करूँगा, इनको सभी को रिवर्स कर दूंगा, तो मुझे नीचे की तरफ के जो भी लेवल्स है वो मिल जाएंगे। देखिए यहाँ पे मुझे लेवल्स मिल रहा है नीचे की तरफ के, यहाँ पे one, one point six one eight, ये सभी लेवल्स धीरे धीरे प्लॉट होके आ जा रहा है मेरे पास, ठीक है। तो आप चाहे तो इनको रिवर्स कर सकते हैं अपने हिसाब से, जिस साइड में भी डायरेक्शन है आपका, अगर एक्सटेंशन उस साइड में प्लॉट नहीं हुआ है तो आप उसको चेंज कर सकते हैं। सेम चीज़ आप रिट्रेसमेंट में भी कर सकते हैं। आप रिट्रेसमेंट को पहले ऑन कर लेते हैं। अब देखिए इस साइड का रिट्रेसमेंट दिया हुआ, मैं, मैं चाहता हूँ इसका उल्टा रिट्रेसमेंट, तो मैं सेटिंग्स में जाऊंगा और इसको रिवर्स कर दूंगा। जैसे ही रिवर्स कर दूंगा देखिए मेरे लेवल्स ऑटोमेटिकली रिवर्स साइड में प्लॉट होके आ चुके हैं। तो आप चाहे तो इन दोनों को भी आराम से यूज़ कर सकते हैं अपने ट्रेडिंग में। तो आपको आज मैंने आठ tradingview indicators ऐसे बताए हैं जो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकते हैं, जो ऑटोमेटेड है, आपको ऑटोमेटिकली सब कुछ प्लॉट करके देगा, जो price action रिलेटेड है, price action के बेस पे बना हुआ है, और आप अगर price action trader है तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। और सबसे बड़ा बात है ये सभी फ्री इंडिकेटर्स है, फ्रीली इसको यूज़ कर सकते हैं, कोई चार्जेस कोई कुछ भी नहीं है, और आपके फ्री tradingview अकाउंट से ही ये काम हो सकता है। तो आप अगर इन सब चीज़ों को फॉलो करते हैं अपने ट्रेडिंग में तो ज़रूर इन चीज़ों को पहले एक बार चेक कीजिए, बैक टेस्ट कीजिए, फॉरवर्ड टेस्ट कीजिए, पसंद आता है तो अपने ट्रेडिंग में ज़रूर इन चीज़ों को इंप्लीमेंट कीजिए, अगर पसंद नहीं आता है तो इनको अवॉइड करना आपके लिए ठीक रहेगा, ठीक है। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे मोटिवेट ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में बताइएगा वीडियो कैसा लगा और आने वाले टाइम में आप और कौन से टॉपिक के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं। उसके साथ अगर आप चाहें तो मेरे telegram channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। वीडियो आज यहीं तक रखते हैं, आने वाले टाइम में मिलेंगे किसी और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया।